आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello, हमारा प्रशन है कि निमलिकित प्रशन में एक शब्द दिया गया है उसके आगे चार अन्या शब्द दिये गए है तो उनमें से एक दिये गए शब्द के अक्सरों से नहीं बनाया जा सकता तो उस शब्द को ग्याद कीजिए देखो हमारा प्रशन है कि कौन सा शब्द हमारे दिये गए शब्दों से बनाया जा सकता है देखो, यहां देखो, सबसे पहले मैं बात करता हूँ हमारे शब्द की, हमें जो शब्द दिया गया है, वो है information, पहरे हम इसे दिख लेते हैं, I, N, F, O, R, M, A, T, I, O, और N, मैं बात करता हूँ हमारे पहले विकल्ब की, हमारा पहला विकल्ब है farmer, देखो, अगर मैं बात कर दिये गये शब्द में आ रहा है, A भी आ रहा है, R भी आ रहा है, M भी आ रहा है, पर हमारे दिये गये शब्द में, E वरन जो है वो, अनुपस्तित है, E वरन क्या है, अनुपस्तित है, और E वरन की अनुपस्तिती के कारण, जो farmer शब्द है, वैं हमारे दिये गये शब्द से नहीं बनाया जा सकता मैं बात करता हूँ विकल्प नंबर दो की हमारा दूसरा विकल्प है वो है मोशन यहां देखो M O T I O N मोशन जो शब्द है हमारे दिये गए शब्द से बनाया जा सकता है मैं बात करता हूँ विकल्प नंबर तीन की हमारा तीसरा विकल्प है तो यहां देखो F आ गया F-I-R-M पर even यहां पर क्या है अनुपस्तित है और even की अनुपस्तिती के कारण फायर मेन शब्द भी नहीं बनाया जा सकता मैं बात करता हूं विकल्प नंबर च्यार की नेम, तो यहां देको N, A, M और E वरन के उपस्तिती के कारण नेम शब्द है, तो वह भी हमारे दिये गए शब्द से नहीं बनाया जा सकता, यानि कि विकल्प नमबर दो, यानि कि मोशन को छोड़ कर अन्य कोई भी शब्द हमारे दिये गए शब्दों से नहीं बनाया जा सकता, तो हमारे दिये गए शब्दों से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है, मोशन शब्द बनाया जा सकता है, तो हमारा अंचुर के आगा विकल्प नमबर दो, धन्यवाद